नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही आरोही के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। आज मैं लेकर के आई हूँ happy new year special mutton curry, सर्दियाँ स्पेशल mutton curry और देसी तरीके से बनाएंगे mutton curry. आप लोग खाए होंगे, दादी नानी बनाती थी तो मिस करते होंगे, दादी बनाती थी, नानी बनाती थी, बहुत अच्छा लगता था, कैसे बनाती थी। तो चलिए उसी तरीके से बनाते हैं mutton curry. देख लेते हैं सामग्री। तो मेन होता है मसाला, मसाले अच्छे से समझ लिए ना तो आपकी रेसिपी बहुत अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे हमने लिया है मिर्ची ढेर सारी, तो मिर्ची ढेर सारी नहीं लेनी है, अपने स्वाद अनुसार लेना है। एक चम्मच जीरा लेना है, एक चम्मच खसखस, तेज पत्ता चार पाँच, लौंग लिया है बीस, काली मिर्च एक चम्मच, दालचीनी के टुकड़े पाँच छः और जावित्री के टुकड़े भी पाँच छः लेंगे। और यहाँ पे हमने लिया है दस छोटी इलायची को और बारह मैंने लिया है बड़ी इलायची को। तो यहाँ पे बड़ी इलायची और छोटी इलायची जो है इसे कूट दीजिएगा, हल्का सा खलबट्टे से तोड़ दीजिएगा। ऐसे आप तड़के में डालोगे ना तो मसाले खुल के फ्लेवर आते हैं और वो एकदम कड़ाके सा मसाले का फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पे हम अदरक लहसुन प्याज देख लेते हैं कितना लेंगे। तो यहाँ पे अदरक होगा हमारा एक कप, तो लहसुन हमारा दो कप, यानी कि अदरक की क्वांटिटी एक हो गई तो हमारी लहसुन की क्वांटिटी दो होगी। और प्याज बताए थे हम अपने पहले वाले mutton curry में ना, एक किलो में कितना लेते हैं, तो एक किलो में चार सौ ग्राम। तो यहाँ पे मैंने तीन किलो मटन है तो तीन किलो मटन के लिए यहाँ पे प्याज को कट कर लिया है। एक किलो में चार सौ ग्राम डालेंगे। प्याज ज़्यादा कर देंगे तो मटन मीठा हो जाता है, फिर वो तीखा वाला दादी नानी वाला टेस्ट नहीं आएगा। और गैस पे रख दिया है हमने कुकर, कुकर में डाल दिया था तेल, तेल हमारा गर्म हो रहा था। तो यहाँ पे गैस को स्लो करेंगे तब तड़का डालेंगे। मैं अपने हर रेसिपी में बताती हूँ ना कि आप लोग तड़के को गैस स्लो करके डालिए, नहीं तो आपका तड़का जल जाएगा। तो आप लोग वीडियो स्किप नहीं करिए, छोटी-छोटी बातों को आप स्किप कर दोगे ना। तो यहाँ पे हम अपने सारे मसालों को डाल देते हैं जो कि हम लोगों ने तड़के के लिए निकाल के रखा है। तो अब ये मसाला हो गया है, यानी कि तड़का। तो यहाँ पे हम लोग अदरक डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने अदरक डाल दिया है और यहाँ पे हम लहसुन डाल देंगे। तो यहाँ पे ना तड़के को जलाना नहीं है, हल्का सा ही गुनगुना तेल तो बहुत गर्म होता है ना, तो तड़का डाल करके सारी चीज़ें हम लोग तुरंत ही डालेंगे। लहसुन इस तरह से देखिए भून के जब हो जाए लहसुन का कलर, तो यहाँ पे प्याज डाल देंगे। तो हम सारे प्याज को डाल देते हैं। तो यहाँ पे हम सारे प्याज डाल देंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, छोटी सी वीडियो है। वीडियो पे आइएगा तो प्लीज़ दो या तीन मिनट देखने के बाद ही कमेंट करिएगा, वीडियो देख देखे बिना ही कमेंट करके नहीं जाइएगा, बहुत ख़राब लगता है और वीडियो आप लोग ख़राब कर देते हो। तो यहाँ पे आ, हम मसाले में काली मिर्च ली है, एक किलो के हिसाब से एक चम्मच, बड़ा चम्मच, आप लोगों ने देखा कितना बड़ा चम्मच था, तो एक किलो में एक चम्मच पड़ेगा, तो तीन चम्मच काली मिर्च ली है। और यहाँ पे प्याज हो चुकी है हमारी। मटन के प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनते हैं, बहुत ज़्यादा भून देंगे तो यहाँ पे हम हल्दी डाल देंगे। बहुत ज़्यादा भूनेंगे तो मटन में पानी डाल के पकाना पड़ेगा, फिर वो अच्छा नहीं लगता। मटन अपने पानी से पकेगा और प्याज के पानी से पकेगा, तभी आपको बहुत अच्छा टेस्ट मिलेगा। तो यहाँ पे हल्दी डाल दीजिए तेल में ही अच्छे से, और नमक हम लोगों ने डाल दिया था जब हम लोगों ने प्याज डाला था। तो जब प्याज डालते हैं तो नमक डाल दीजिए, तो प्याज जल्दी से सॉफ्ट होती है, नमक डालने से प्याज गलती है। और ढेर सारी जो काली मिर्च पीसी थी एक किलो के हिसाब से यहाँ पे एक चम्मच, बड़ा चम्मच, तो तीन चम्मच हमने काली मिर्च पीसी थी, तो उसे डाल देंगे अच्छे से तेल में ही। अभी मैं प्याज में ही डालेंगे, मटन डाल के ऐसी चीज़ें नहीं डालेंगे, अच्छे से थोड़े से मिक्स हो जाएंगे ना, तो इसलिए अब हम मटन डाल देंगे। मटन को आपको अच्छे से धुलना है, गर्म पानी और नमक से धुलना है। मटन अच्छे से धुल के ही पकाएं। तो यहाँ पे अब हम सारे मटन को डाल देंगे और अच्छे से इनको मिक्स कर देंगे। ये देखिए, तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर दिया है और गैस को कर दिया है स्लो, और बहुत बार नहीं चलाना, लेकिन चेक करते रहना कि ये जले ना नीचे से। गैस बिल्कुल स्लो आंच पे पकानी है, स्लो आंच पे जब तक पकानी है जब तक मटन नहीं पकता। मटन को पकने के लिए समय देंगे ना, तभी वो दादी नानी वाला टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे ये देखिए गैस को स्लो कर देंगे। मैं नीचे ज़मीन पे बना रही थी, अभी मैंने इसे ऊपर रख दिया क्योंकि बहुत कुछ नहीं करना था, वॉलपेपर पे छींटे आ जाते हैं ना इसलिए। तो यहाँ पे अब मैंने ऊपर रख दिया है और ये गैस बन के तैयार हो गया है। पूरा अच्छे से मटन पक गया था, आप लोगों ने देखा। तो सबसे पहले आप लोगों को हमारी तरफ से happy new year का ढेर सारी शुभकामनाएं आपको और आपके पूरे परिवार को। Thank you.